हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी फ्रेंड्स का हमारे चैनल में। आज के video में आप toran Patti बनाना सीखेंगे। तो बहुत ही सुंदर toran Patti है, बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी ये बनके तैयार हो जाएगा और देखने में तो बहुत ही खूबसूरत है। आगे बढ़ने से पहले video को लाइक कर दें। तो चलिए इस toran Patti को हम बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने टू कलर का उलन लिया हुआ है, टू प्लाई, और क्रोशिया यहाँ पे हमने टू एम एम का लिया है। तो सबसे पहले तो हम चैन बनाना स्टार्ट करेंगे। एक चैन हमने बना लिया है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चैन बना के जहाँ से हमने स्टार्ट किया था चैन बनाना, देखिए उसी चैन में हम क्रोशिया को डाल के और इन दोनों फंदों को बंद कर लेंगे। ये देखिए बीच में थोड़ा सा स्पेस बन गया है और इसके आगे अब हम चैन बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, चार चैन बना के देखिए धागे को हमें क्रोशिया में इस तरीके से ले लेना है। और यहाँ पे देखिए जो स्पेस है बीच में, इसके अंदर से हम धागे को निकाल के क्रोशिया में ले रहे हैं। तो एक बार हमने लिया है, देखिए दो, तीन, और चैन के बराबर हमें धागा खींचना है। देखिए चार, पाँच, पाँच ही राउंड हमें लेना है। और इसके बाद इन सभी फंदों को हम बंद कर देंगे एक साथ। इस तरीके से देखिए हमें इसको बंद कर लेना है। ये देखिए एक डिजाइन ये बन गया है। अब इसके ऊपर हम फिर चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस। इसके अंदर हमने दस चैन बनाया है। अब इसको हम नीचे की साइड देखिए यहाँ से क्रोशिया को डालेंगे। इन दोनों फंदों के अंदर हमें डाल के धागे को निकालना है इस तरीके से। ये देखिए अभी जो दो फंदा है इसको एक कर लेना है। ये देखिए बंद हो गया है। अब इसके आगे है फिर हम चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार चैन बना के देखिए जो नीचे का हमने ये गोला रिंग की तरह बनाया था, इसी में हमें इसको सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। ये देखिए बंद करके फिर आगे हम चार चैन बना लेंगे। और देखिए इस तरीके से धागा लेके इसके अंदर से हम फिर यहाँ पे पांच राउंड इसे धागा क्रोशिया में लेंगे। चैन के बराबर हमें धागा खींच लेना है।
और ये देखिए पांच राउंड हमने क्रोशिया में धागा लिया है। अब इन सभी फंदों को एक साथ हम बंद कर देंगे। अब फिर हम आगे देखिए चैन बना रहे हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये लास्ट का दस। अब इसको हमें यहाँ पे लाके बंद कर देना है। नीचे की साइड देखिए इन दोनों फंदों को अंदर से हम धागे को निकाल के ये देखिए दो का एक कर ले रहे हैं और फिर आगे हम चार चैन बना लेंगे और नीचे की साइड हम इसको बंद कर लेंगे। यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया से हमें बंद कर देना है। फिर आगे हम चार चैन बना के फिर डिजाइन बनाएंगे। इसी तरीके से इसमें हम और बना लेंगे। तो देखिए इसको हमने बना लिया है, एक दो तीन चार। अब हमने दूसरे कलर का धागा लिया है। पहले तो हम धागे में इस तरीके से नोट लगा लेंगे। अब देखिए ये जो डिजाइन है इसके बीच से हमें क्रोशिया को डाल लेना है और यहाँ से देखिए धागे को निकाल के पहले हम यहाँ पे लॉक करेंगे। ये देखिए हमने इसको बंद कर लिया है। अब इसके बाद देखिए धागे को हम थोड़ा सा खींचेंगे पफ बनाने के लिए। अब देखिए इसी के अंदर से फिर यहाँ से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं, तो एक बार देखिए धागा हमने निकाला है इसके अंदर से, दो तीन चार और ये लास्ट का पाँच। पाँच हमने देखिए पांच बार ये धागा निकाल के इन सभी फंदों को एक साथ बंद कर देंगे। तो इसको हमने बंद कर लिया है। अब ये देखिए जो हमने यहाँ पे दस चैन बना के गोल बनाया था, अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक सिंगल क्रोशिया इसके अंदर हमने बनाया, ये देखिए दो सिंगल क्रोशिया, तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। तो इसके अंदर आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। अब इसके आगे देखिए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरीके से धागा हमें लेना है और फिर यहाँ से देखिए निकाल के ये हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। इसको हम दो बार बंद करेंगे, ये डबल क्रोशिया हो जाएगा। ये देखिए दो डबल क्रोशिया हमने इसके अंदर बना लिया है।
तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये देखिए दस। तो देखिए हमने दस डबल क्रोशिया बनाया है। अब इसके आगे देखिए यहाँ पे बीच से हम पफ बनाएंगे, जैसे अभी हमने बनाया था एक पफ। तो यहाँ से देखिए हम पांच राउंड धागा इसे निकाल के क्रोशिया में लेंगे। अब देखिए एक साथ इन फंदों को हम बंद कर देंगे। तो देखिए पफ बन गया है। अब इसके आगे देखिए जो हमने दस चेन बना के गोला बनाया है, अब इसमें देखिए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इसमें भी हम दस डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक हमने बनाया और ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ डबल क्रोशिया बनाने के बाद देखिए हम इसके आगे तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। ये देखिए दस डबल क्रोशिया हो गया। यहाँ पे ला के इसको सिंगल क्रोशिया से हम बंद करेंगे। अब इसके आगे हम इसके अंदर आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
तो देखिए इसमें हमने लास्ट का ये आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। तो बहुत ही आसान है देखिए। अब इसके आगे फिर देखिए हम बीच में यहाँ पे पफ बनाएंगे। यहाँ से पांच राउंड हमें धागा क्रोशिया में लेना है। एक साथ हम इन फंदों को बंद करके फिर देखिए ये जो हमने दस चैन बना के गोला बनाया है इसमें से फिर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके अंदर हम आठ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए आठ सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद अब हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके अंदर हम दस डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसमें दस डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब इसके आगे देखिए फिर हम पफ बनाएंगे यहाँ बीच से। तो पांच राउंड इसे धागा यहाँ से निकाल के हम क्रोशिया में लेंगे और इन फंदों को एक साथ बंद कर लेना है। ये देखिए बन गया। फिर इसके आगे देखिए यहाँ पे यहाँ पे ला के हमें फिर डबल क्रोशिया से स्टार्टिंग करना है। तो इसके अंदर हम देखिए नौ डबल क्रोशिया बना के फिर तीन चेन बना के इसको बंद करेंगे। तो इसमें देखिए नौ डबल क्रोशिया बना लिया है। तीन चेन करके यहाँ पे ला के इसको बंद कर देना है। तो ये दस डबल क्रोशिया हो गया। अब इसके आगे फिर इसमें देखिए हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
ये देखिए बन गया आठ। अभी जो देखिए पफ है, इसके फंदे में से हमें धागे को निकाल के इस तरीके से बंद कर लेना है और धागे को हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने धागे को कट कर दिया है और डिजाइन बन गया। जो धागा है इसको हम पीछे की साइड अंदर खींच लेंगे। इस डिजाइन के अंदर देखिए हमने ये लाइन सिंगल क्रोशिया का हमने देखिए इसमें दो लाइन में बनाया है और इसी तरीके से हमने देखिए डबल क्रोशिया भी दो लाइन में बनाया है। अब इसके आगे देखिए हमने दूसरा डिजाइन ये बनाया है। तो सिंगल क्रोशिया से यहाँ देखिए ऊपर का ये डिजाइन हमने बना लिया है और ये डबल क्रोशिया दो लाइन में बना लिया है। अब इसके बाद हम जोड़ेंगे इसको। तो यहाँ से देखिए इसमें भी हमने सिंगल क्रोशिया से बनाना स्टार्ट किया था, फिर आगे हमने डबल क्रोशिया बनाया था। तो चलिए इसको हम जोड़ के दिखाते हैं। पहले तो हम धागे को थोड़ा सा टाइट कर लेंगे और ये देखिए दूसरा डिजाइन हमने ले लिया है। तो यहाँ जो हमने डबल क्रोशिया देखिए जहाँ से स्टार्ट किया था उसी में से हमने क्रोशिया को डाला है। और ये दूसरे टिक्की वाला डिजाइन देखिए यहाँ से हम धागे को निकाल के और इसमें देखिए एक दो ये तीन चैन बना के यहाँ पे देखिए इसके अंदर ला के हमें सिंगल क्रोशिया से बंद कर देना है। अब इसके आगे देखिए हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके अंदर हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। देखिए बीच से हम एक पफ बनाएंगे। बीच वाले फंदे से देखिए पांच राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है और इन सभी फंदों को एक साथ हम बंद कर देंगे। इस तरीके से देखिए इसको बंद कर लेना है। ये पफ हमारा बन गया। फिर इसके आगे हम चैन बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः ये सात, सात चैन बना के बीच में हमें इसको ये देखिए जो हमने यहाँ पे पफ बनाया है बीच में, इसी के अंदर से हमें क्रोशिया को डालना है। और ये जो चैन हमने बनाया देखिए यहाँ से इसके अंदर से हम धागे को निकालेंगे और देखिए फर्स्ट वाले चैन से यहाँ से क्रोशिया को डाल के इसके अंदर से देखिए धागे को निकाल लेना है और जो क्रोशिया में है फिर इसके अंदर से भी निकाल लेंगे। ये स्लीप चैन है, फिर नेक्स्ट वाले चैन से निकाल के फिर स्लीप चैन से हम इसको बनाते हुए नीचे की साइड जाएंगे।
देखिए हर चैन के अंदर से निकाल के और स्लिप चैन से बंद करते हुए हमें नीचे की साइड जाना है। ये देखिए चैन हमने बना लिया है। अब यहाँ पे देखिए पफ वाले फंदे में से भी हम इसको बंद कर लेंगे। तो बीच का देखिए डिजाइन बन गया है। अब देखिए जो हमने दस चैन बना के गोला बनाया है, इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके अंदर देखिए हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाया, ये देखिए दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो इसके अंदर हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बाद देखिए हम ये जो पहला वाला टिक्की था इसमें हम इसको जोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ से हमें धागे को निकालना है, जो जहाँ से हमने डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट किया था यहाँ से धागे को निकाल के और देखिए एक चैन बना लेना है। अब देखिए इसके आगे फिर हम डबल क्रोशिया बनाते हुए इसको बंद करेंगे। एक डबल क्रोशिया देखिए हमने बनाया और ये देखिए दो, इसमें हम दस डबल क्रोशिया बना लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाले में बताया था बिल्कुल उसी तरीके से इसमें बनाना है। तो इसके आगे देखिए हम दस डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर हम पफ बनाएंगे, फिर आगे डबल क्रोशिया हम बनाएंगे और लास्ट में यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया बना के और हम धागे को कट कर देंगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया है और जोड़ना हमने आपको बताया, देखिए दोनों साइड से। तो इसी तरीके से हम टिक्की बनाते हुए इसमें जोड़ते हुए पट्टी अपने साइज के बराबर का बना लेंगे, जितना आपको ज़रूरत हो आप उतना बड़ा पट्टी बनाएं। तो हम आगे बना के और इसमें दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसमें और टिक्की बना के जोड़ लिया है। ये toran Patti हमारा बहुत ही खूबसूरत है, देखने में लग रहा है। और video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं हमारा video आपको कैसा लगा। चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर दें। तो फिर मिलती हूँ किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.